डॉक्टर भास्वती भट्टा चालिया इधर पुर्वांचल में बड़े पैमाने पर लोगों को चीकन गुनिया हुई और चीकन गुनिया के बाद ये देखा गया कि ज्यादत तर लोगों को घुटने में कमर में काफी दरद होने लगी और यहां तक के उनको उठने और बैठने में काफी परिशानी हुई और इसके पहले भी लोगों को चीकन गुनिया होती थी चेचक होती थी मगर वो एक हपते दस दिन में सही हो जाती थी मगर उसका यह एफेक्ट नहीं होता था आगे लोगों को हड़ी में दरद हो रही है बोन में हो रही है उनका दोनों घुटना एक्दम जाम हो रहा है उठने बैठने में उनको परिशानी हो रही है और यह बनारस में अभी इस बार बड़े पैमाने पर हुआ है यह पूरे पुर्वांचल में हुआ है तो आगे यह क्या कारण है क्या वाइरस एफेक्ट है कि इस तरह की चीकन गुनिया आई कि लोगों को लोगों का चलना मुश्किल हो गया लोग चलना मुश्किल नहीं पा रहे हैं और तें किचल में काम नहीं कर पा रही है क्या कारण है अईरवेदा बोलते हैं जो इसमें आपका आमा आ गया आमा